हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको यह डिजाइन बनाना सिखाऊंगी और बहुत ही इजी डिजाइन है इसके लिए हम बैड शीट या कुशन कवर या अपना कोई भी पीज बना सकते हैं इसे जैकेट वगरा होगी तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं करूंगी इसमें नब् का चायण होने पर एक डंडा कड़ा करना है और दो दो चैंठ चोड़के एक मैं ही तीन डालेंगे फिर एक की चैन करके मैं ही तीन फिर से वहीं पर डालेंगी उसके बााद हम 6 डंडे डालेंगे simple 6 डंडे और यह जो 6 डंडे हैं हर एक में एक एक करके डलेगा हर एक में एक एक 6 डंडे इस तरह से उसके बाद हम एक कुंड़ा चोड़के अगले में एक डंड़ा डालेंगे उसके बाद फिर से एक कुंड़ा चोड़के अगले में एक डंड़ा डालेंगे और तीसरी बार फिर हम एक चोड़के अगले में एक कुंड़ा डालेंगे फिर से एक छोड़के अगले में एक डंडा और अब फिर हम एक छोड़के एक डंडा और अब हर एक में एक डंडा छे बार कुल छे डंडे होंगे हर एक में एक एक इस तरह से अब हम अगले कुंडे में एक की जगा पर तीन कुंडे डालेंगे और इनमें एक की चैन फिर से इसी जगा पर तीन कुंडे डालेंगे फिर से तीन कुंडे और अब फिर से हम हर एक में छे कुंडे डालेंगे इस तरह से छे कुंडे डालने के बाद फिर से हमारा वही डिजाइन शुरू हो जाता है एक छोड के एक कुंडा एक छोड के एक कुंडा इस तरह से और हमने छे जो छे चे कुंडे डाले हैं यह हमारे पांच बार डालेंगे कुने पर हम एक डंडा डालेंगे ताकि हमारा जो साइड है एक दम सीधी रहे और यह एक उपर तक चलेगा और अब हम जहां हमने छे डाले थे उनके बीच में हम वैसे ही छे कुंडे डालेंगे तीन कुंडे डालके एक किचैन और फिर से यह हम पर तीन कुंडे अब इसमें आगे हम छे कुंडे डालेंगे यह देखिए इस तरह से हम छे कुंडे डालेंगे इसमें यह हमारे छे कुंडे डल चुके हैं कोने पे हमने इस तरह से ही बेस बनाना है ताकि ना यह घटे न बढ़ें अब हम दो कुंडे चोड़ेंगे और तीसरे में एक रंडा चे कुंडे डालने के बाद अब हम एक छोड़ेंगे जो हमने तीन डाले थे उनके सेंटर वाले कुंडे में एक कुंडा डालेंगे और फिर से एक छोड़के एक रंडा और यह जो तीन हमने एक जगा डाले हैं यह मिला के और इससे अगले तीन मिला के ये छे होगे और इससे आगे दो कुंडे चोड़के हमने इसमें डालना तीन सिंपल कुंडे और तीन जो एक ही कुंडे में डले हुए हैं वो कुंडे मिलाकर हमारे होंगे छे कुंडे सिंपली छे कुंडे अलग से और एक ही कुंडे में यानि के चैन में छे कुंडे अलग से जिसमें एक की चैन है ये अब इसमें तीन कुंडे डाल दिये और एक की चैन करेंगे और इसी में फिर से हम तीन कुंडे डाल देंगे इस तरह से ही ये डिजाइन बनेगा कोने पे हमारा ये डिजाइन है सिरफ दो लाइन का डिजाइन है ये पाँच फूल चलेंगे ये उपर तक बीच में तीन तो कम्पलीट होंगे और साइडों में एक एक ये जो अधूरा सा है साइडों में एक एक ये और दोरा सा आजाएगा और बीच में तीन पूरे फूल है ये देखिए क्योंकि हमें बीस बाई बीस का साइज पूरा करना है हमें बीस बाई बीस का साइज मिला है तो हम ये बीस बाई बीस का पल्ला बना रहे हैं इस तरह से design complete होगा ये design आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताएं ये मेंने half ready कर लिया है और ये दो cushion मेरे ready है आपको ये video कैसी लगा मुझे कमट में जरूरबताएं design कैसा लगा ये भी बताएं thank you for watching video bye bye